ट्यारे बच्चो वेलकम टू माई वर्चौल क्लास मैं जेलाल प्रभक्ता हिराणाल बाराशनी इंटर कोलेज अलीगड़ ट्यारे बच्चो अवकल समीकर्ण के चैप्टर में आज हम आपको बताएंगे एक नए टोपिक के बारे में जिसका नाम है ट्यारे बच्चो समगाति अवकल चमिकर्ण हुमोजीनिय forgiving radical equations बच्चो इस टोपिक के अंतरगरध हम आपको बताएंगे समगाति आफलन की पर्वासा समगाति अवकल चमिकर्ण की पर्वासा एवं समगाति अवकल चमिकर्णों को हल करने की गिढ़े लेकिन पियारे बच्चो ईस बन टोपिक जाने से पहले मैं इस से ठीक पहले के ब्याक्ठान पर जाना चाहूँगा जिसमें मैंने आपको बताया था कि प्रिथम कोटी एवं प्रिथम गात की अवकल चमीकरों को जब अवकल चमीकरों दी एपॉण डी-एक्स इएक्स इखल टू एफएक्स के रूप में होता है प्यारे बच्चों साथ में मैंने आपको ये भी बताया था कि चर प्रतक करण विदी का इस्तेमाल उन अवकल समी करणों को हल करने के लिए किया जाता है जहां चरों को पूर्ण रूप से प्रतक किया जाता है अर्थात वाई वाले फलन डी वाई की तरफ तो एक्स वाले फलन डी एक्स की तरफ कर दिये जाते है चलिए तो प्यारे बच्चों आज की टॉपिक को आते हैं तो सबसे पहला टॉपिक है हमारा शम गाती है फलन तो दो चरों का फलन F X Y, एन घात का सम घात ये फलन कहलाता है, यदि एक्स की जगे आप लेमडा X लग दें फलन में और Y की जगे लेमडा Y लग दें, तो ये इस्तती आजाए, लेमडा की पावर N F X Y, जहां लेमडा क्या है आपका, लेमडा सुन्यतर अचर है, शुन्यतर का मतलब non zero constant है, ठीक है पहरे बच्चों, तो इस रूप में आपको लाना होगा, जब भी आपको प्रूप करना होगा, देख रहे हैं, पहरे बच्चों, उधारन है, मैंने हाँ उधारन लिया है, कि F X Y is equal to X square minus 2 Y square plus X Y, दो घात का सम घात ये फलन है, क्यों? क्योंकि जब हम X की जगा, लेमडा X और Y की जगा, लेमडा Y रखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में, तो कुछ इस्टती इस पकार से मिलेगी, देखिए, ये देखिए, मैं रखा है, F लेमडा X, लेमडा Y is equal to लेमडा X का whole square, minus 2 into लेमडा Y का whole square, plus X की जगा, लेम X into Y, अब इस में से राइट हैंड साइड में से क्या हैगा, लेमडा square common आएगा, प्यारे बच्चो, तो लेमडा square common आएगा, तो लेमडा की power 2 होगा, वो क्या होगा, वो आपका 2 जो है, एन की value होगी, ये, एन की value 2 है आपर, जिसे बात कर रहेते हैं अभी हम, क्या बात कर लेमडा X, लेमडा Y, इस इकल टू लेमडा की power N, F X Y, पर लेमडा की value कितनी मिली आपको 2, तो ये दो घातिये का, दो घातिये समगातिये फलन है, परन्तु, फलन F X Y जेकल टू शायन X प्लस कोस Y, किसी भी N के लिए समगातिये फलन नहीं है, अब आप कहें किसी भी N के ल घात तो प्यारे वच्चों मैंने आपको बताया था, जब अपकल समीकन का पहला ही टॉपिक डिगरी एंड ओर वाला, जब कंसेप्ट बताया था तो बताया था कि घात हमेशा धरात्वा कोडान ही होती है, समगाति फलन नहीं है क्यों क्योंकि जब एक्सी जगे लेमडा X देखेंगे तो यहां भी रखेंगे हम एक्सी की जगे लेमडा X, Y की जगे लेमडा Y, तो हम कॉमन नहीं निकाल सकते, देखिए, यह देख रहा है आप, यहां पर किसी भी तरीके से लेमडा इसमें से क्योंकि यह एंगल बन गया है वह आपका पूरा, लेंग एंगल है यह यह बी आपका इंगल है तो इसमें से कोमन नहीं निकाला जासकता है तो इसको इस तरह से नहीं लिखा जासकता है तो प्यारे बच्चो इसलिए इस समगातिये फ़लन नहीं है अब बात करते हैं प्यारे बच्चो एन गात का समगातिय फलन इस प्रकार भी अव्यक्त किया जा सकता है कैसे f x y is equal to x e power n g y upon x या f x y is equal to y की power n h x upon y अब आपके दिमाग में प्रशन उठ रहा होगा कि ये कौन सी नई फोम आ गई आईए मैं बताता हूँ देखिए मान लिजे मैंने question लिया f x y is equal to y square plus 2 x y प्यारे बच्चो इस message जड़ा x square common लिजे क्या आएगा ये आजाएगा y upon x का whole square plus 2 into y upon x ये देखिए और ये होगा आपका x square इसको एक फलन मालने हम कोई y upon x का है न ये तो ये होगा g y upon x इस रूप का आ गया n की value क्या है आपर 2 तो यानि f x y को हम इस तरह से भी ले सकते हैं यानि ऐसे भी लिख सकते हैं अब इसमें से common मैं इसी वाले मैं से common again y square ले ले लेता हूं क्या मिला आपको ये मिला आपको 1 plus 2 और ये मिला आपको x upon y और ये भी आपको क्या आगया फलन आगया x upon y के रूप में तो क्या हुआ ये y square h x upon y ये देखिए ये वाली टाइप है तो n गात का समगाती फलन या तो इस रूप में लिखा जा सकता है या इस रूप में भी लिखा जा सकता है दोनों में से किसी भी हाथ के किसी भी रूप में लिखा ज़ता है लेकिन जब इसकी पावर जीर हो जा है एन की वैलू जीर हो जा है यहां भी एन की वैलू जीर हो जा है तो ये पूरा का पूरा जो फलन है ये शून निगात का फलन कहलाएगा यही से समगाती अवकल समीकन की परवासा का जनम होता है देखिए कैसे समगातिय अवकल समीकर किसे कहते हैं ये देखिए समगातिय अवकल homogenial differential equations d y upon dx is equal to f x y के रूप बाला अवकल समीकर समगातिय कहलाता है यदी f x y शून निगात वाला समगातिय फलन है वही वाली बात आगे जो मैं अभी आपको बता रहा था और इसको हम इस तरह से भी लिसकते हैं dy upon dx is equal to fxy is equal to gy upon x अब आपके लिए कोई नई टर्म नहीं अभी अभी बताई थी मैंने आपको के रूप वाले समगाती सर्मिकन को हल करने के लिए प्यारे बच्चों हम y upon x is equal to b रखते हैं यह y is equal to bx प्रतिस्थापित कर देते हैं अगर अर्थाद y क्या रखा था आपने y is equal to bx y is equal to क्या लिया था आपने bx देखे प्यारे बच्चों यहां पर वी जो है ना constant नहीं है यह यह विच्चर है तो इसका जरा x के साफ एक शवकलन करिये तो यही मिलेगा dy upon dx is equal to v पहला फलन प्लस x into dv upon dx product rule से गोड़न फल के रूल से तो जो समीखनता आपका अब जो dy upon dx हा उसकी जगे आपका यह आगए वी प्लस x dv upon dx is equal to इधर क्या था जी वाई अपॉन x जी वाई अपॉन x यहां पर यह क्या था जी वाई अपॉन x यह था वाई is equal to क्या रखा आपने v x x कटिया क्या गया जी वी अब मैंने इस वी को ट्रांस्फर करके इसकी तरफ ले लिया यानि वी वाले ट्रम एक तरफ ले लिये इसके प्यारे वच्चों चरों का प्रतक्की करण करेंगे कैसे करेंगे यह डी वी की तरफ ले जाएंगे इसके बाद फिर इसका इंटिकेशन कर देंगे दोनों तरफ इंटिकेशन करते हैं और इसके बाद में फिर जो आएगा वो उसका स्वालूशन कहला आएगा यानि भी को फिर य अपन एक्स से बदल दिया जाएगा तो स्विकर्ड सैकंड जो था आपका स्विकर् फरस्ट का निखुड जेख वार्वर स्विकर्स Прेता ओ आपने लिया दो डिया थे तो तो प्इरएवाली बात आपकी समझ में आ गई होगी है अगे बढ़ते है देखें दूसरी फोर्म लेते हैं इसकी अब तक तो बात कर रहें थे हम समगातिय अवकल समीकरन जब dy upon dx is equal to fx y is equal to gy upon x की रूप में लेके होते हैं आप ये दूसरी प्रकार का समगातिय अवकल समीकरन है जो dx upon dy is equal to fxy is equal to hx upon y अब देखें ये आपकी समझ में आ रहा होगा क मैं इस तरह जे क्यों लिखा है रूप में है जहां पर fxy क्या आपका यह fxy इसको f छोटा भी लग लगते हैं बड़ा भी लगते हैं हाला कि अब बड़ा लग गया है f xy 0 निगात वाला समगाती है फलन है तो हम समीकन का हल गयात करने के लिए अब क्या पुट करेंगे x is equal to vy और पहले वाले में क्या था जब dy upon dx is equal to fxy था तब उस टैम पे क्या पुट कर रहे थे हम y is equal to vx और जब dx upon dy के रूप में है अवकल समीकन समगाती है तो x is equal to vy पुट क तो मुझे अंबीद है कि यह आपकी समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चों कि NCRT का Q16 है जरा चेक कर लिजेगा NCRT में और उसके बाद नेक्स टॉपिक बढ़ते हैं कि प्यारे बच्चों समगाती हवकल समीकन को solve करने की विदी मैंने ये वाला रूप लिया है dy upon dx is equal to fxy तो पहले समीकन को प्यारे बच्चों इस रूप में लिखें उसके बाद फिर हमें ये सिद्ध करना होगा समगाती हवकल समीकन है या नहीं उसके लिए क्या करना पड़ेगा X की जगे लेंडा X, Y की जगे लेंडा Y रखे और अगर इस तरह का आ जाता है तो इसका मतलब यह है कि ये दिया हुआ अवकल समीकन समगाती है उसके बाद फिर इसमें इसको हल करना के लिए Y is equal to V X रखते हैं अर्थाăng D Y upon DX is equal to V plus X DB upon DX प्रतिस्ताफित करते हैं उसके बाद फिर Q करते हैं फिर X और Y में चलों को प्रतट करते हैं बाद मैं फिर समीकर्ण को हल कर लेते हैं और जो शमीकरण हमें प्राप्त होता है और शमीकरण में बी किस्तान पर य अपॉन एक्स प्रतिस्तापित करते हैं जो उसके बाद में वही आपका अविष्ट समीकरण कहलाता है अविष्ठ हल कहलाता है समीकरण का आई एक्जामपल पर आते हैं पैरे वच्छो तो सबसे प गात वाले समगाती है फलन तो प्यारे वच्चों जैसे के मैंने पहले वताया कि इस प्रकार के समीकणों को हल करने के लिए हम y is equal to vx प्रतिस्थापित करते हैं तो आईए question लेते हैं इस पर question है आपका अवकल समीकण within bracket x sin square y upon x minus y bracket 1 dx plus x dy equal to 0 यह एक्स की value 1 है तो y की value pi y 4 के लिए दिये हुए प्रत्वन को शंतुष्ट करने वाला विसस्थ ठल ग्यात कीजिए तो यहाँ पर क्या दिया हुआ प्यारे वच्चों आपको दिया हुआ यह समीकण इसके बाद पहला काम हमारा क्या होगा सबसे पहले समीकण को हम dy upon dx की रूप पे लिखेंगे तो देखिए मैंने ट्रांसफर करके इदर को इस राइट अंड साड मेलेगे इसको फिर dx का भाग दे दिया तो dy upon dx की value यह आ गई इसको प्यारे बच्चों मैंने fx y माल लिया जयासा कि हम पहले लेकर के चलेते हैं अब क्या करेंगे fx y is equal to पहले असे लेंगे और यह प्रूब करेंगे एक्स जगे लेम्डा एक्स और वाई की जगे लेम्डा वाई रखेंगे तक कुँ आप प्रू प्रूब करेंगे कि दिया हुआ फलंट शुम की घ्ल्ण है या नहीं है value रखने पर क्या मिला हमें लेखिए छिए लेम्डा एक्स रख़ा य की जगे लेम्डा वाई रखका बिल्कुल हर जगे रखा जहां जहां जरूरती और यह लेम्डा से लेम्डा कट गया और देखें यहां से लेम्डा कॉमन आ गया नीचे भी लेम्डा है तो प्यारे बच्चों लेम्डा की पावर 1 उपर से कॉमन आया लेम्डा की पावर नीचे से कॉमन आया और यह हो जाएगा आपका लेमडा की पावर 0 तो लिख दिया में लेमडा की पावर 0 और अंदर जो आया बिलकुल वही आया जो fxy की value है इसलिए यह क्या सो करता है f lambda x lambda y is equal to lambda की पावर 0 fxy अता है fxy 0 निगात का समगातिय फलन है अब हम dy upon dx चुक दे रखा is equal to हमारे पास minus x sin square y upon x minus y upon x तो दिया हुआ है और यह कौन से स्वरुब वाला है समगातिय अवकल समी करना है dy upon dx is equal to fxy वाला है इसलिए इसमें क्या प्रतिस्थापित करेंगे y is equal to vx प्रतिस्थापित करेंगे अर्थाथ dy upon dx is equal to v plus x dv upon dx रखेंगे तो क्या मिलेगा हमें रख दिया हमने dy upon dx दिक जगे v plus x dv upon dx is equal to minus x sin square देखिए हम y था ना उसकी जगर vx रख दिया तो x से x कट गया आपका minus vx upon x यहां से प्यारी बच्चों देखिए x common ले लेंगे तो नीचे वाले x से x कट जाएगा क्या बचाएगा sin square v minus का v उपर तो क्या इस्तिती हो जाएगी इसकी यह हो जाएगी right hand side हो जाएगी minus sin square v minus v अब यह minus और यह minus मिलके plus के v हो जाएगे जो left hand side से वाले v से कट जाएगा क्या मिलेगा हम है x dv over dx is equal to minus sin square v अब चरों को प्रतक करेंगे पहरे बच्चों कैसे चरों को प्रतक करेंगे इस sin square v को हम dv के तरफ लेके आएगे sin square v को और x को हम right hand side में burn upon x into dx कर देंगे तो क्या मिलेगी इस्तिती हमें हमें result यह प्राप्त होगा देगे burn upon sin square v dv is equal to minus 1 upon x dx चरों को प्रतक करने पर और आप जानते है burn upon sin square v की value किसके वरावर होती है कुष है कि square v के dv और यह हो गया आपका burn upon x minus का into dx अब integration भी ले लिया साथ साथ हमने integration लेने पर integration ले लिया तो सी तो आई गई आएगा प्यारे बच्चों और आप जानते है कि square v का integration क्या होगा minus cot v और इसका क्या हो जाएगा log mod x चलिये तो क्या मिलेगा हमें हमें जो मिलेगा प्यारे बच्चों यह मिलेगा minus cot v is equal to minus log mod x plus c और इसके बाद प्यारे बच्चों हम इसमें v is equal to y upon x रखेंगे क्यों रखेंगे क्यों रखेंगे क्यों क्यों हमने y is equal to kya माना था y is equal to v x माना था यहां से v की value क्या हो जाएगी y upon x तो y upon x रखा हमने तो क्या मिला हमने minus इसके बाद भी common ले लिया तो यह इदर आजाएगा यह minus का जो था आपका यही रहने दिया cot y upon x is equal to c रखेंगे अब प्यारे बच्चों क्या करेंगे next step इसमें condition apply करेंगे condition क्या दे रखेंगे कि जब x is equal to 1 तो y is equal to pi y4 रख दिया हमने x के value पर रख दी लोग 1 हो गया यह लोग 1 की value कितनी होती है 0 और यह हो गया cot y4 रखा upon x की जगे पर रखा तो cot pi y4 की value कितनी होती है प्यारे बच्चों 1 होती है माने यह cot अगला step यह होगा cot pi y4 is equal to c अब यह 0 हो जाएगा इसकी value 1 हो जाएगी तो 0 minus 1 is equal to c तो c की value कितनी मिलेगी हमें c की value प्यारे बच्चों minus 1 मिलेगी और c कमान हम समीकर 2nd में रखेंगे समीकर 2nd क्या यह है तो यहाँ हम minus 1 आ जाएगा तो कितना हो जाएगा समीकर log mod x minus cot y upon x is equal to minus 1 तो शमीकर हो जाएगा हमारा प्यारे बच्चों देखिए यह log mod x minus cot y upon x is equal to minus का 1 अब प्यारे बच्चों जैसे आप जानते हैं 1 को हम log e भी लिखते हैं यह log e is equal to 1 होता है तो हमने इसको भी 1 कोई जागे क्या लिखका log e और यह जो log mod x है इधर हो जाएगा right and side में transfer हो जाएगा तो आप जानते हैं यह formula कौन सा formula log m plus log m plus log n is equal to क्या होता है log m n यह तो इसी formula का इस्तेमाल करते हुए हमें क्या में लेगा प्यारे बच्चों cot y upon x is equal to log mod e x यही अभी स्थाल है इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है अब बात करते हैं प्यारे बच्चों दूसरे प्रारोप के माने gx dx upon dy is equal to gxy जहां gxy शून गात वाले समगाती है फलन है प्राधारित प्रस्चों मैंने बताया था प्यारे बच्चों इस पकार के समीकर्ण को हल करने के लिए x is equal to v y प्रतिस्थापित करते हैं समीकर्ण मैं देखे से सम्मंदित आप example समीकर्ण समीकर्ण आपका y dx plus x log y upon x dy minus 2x dy is equal to 0 को हल कीजी तो क्या दिया है प्यारे बच्चों हमें यही वाला समीकर्ण हमने ले लिया कि यह दिया हुआ है चलिए तोड़ा सा इसको इस रूप में ले लेतें dx upon dy dy तो क्या है dx upon dy is equal to 2x upon y minus x upon y log y upon x यह आ गया प्यारे बच्चों अब आप देख रहे हैं यहां पर पड़ा ध्यान देने योग बात यह प्यारे बच्चों को देखे यह तो x upon y यह वी x upon y में है लेकिन यह y upon x में है तो क्या करेंगे इसे चेंज करने के लिए इसको हमेज़ा करतेंगे इसको 1 upon x upon y बना देंगे फिर उसमें log m minus log n का formula लगा देंगे तो क्या position हो जाएगी position आपकी हो जाएगी देखिए log यह exit चलेगा dx upon dy is equal to 2x upon y minus x upon y log 1 upon x upon y और log m minus log n यह क्या का काम करेगा n का x upon y यह m का का काम करेगा तो यह हो जाएगा log 1 minus log x upon y और log 1 की value कितनी होती है पहरे बच्चो लोग 1 की value होती है 0 तो यहाँ पर next step क्या होगा हमारा next step हो जाएगा इसकी value जब 0 हो जाएगी तो यह minus और यह minus मिल करके plus हो जाएगे तो ये plus का हो जाएगा X upon Y log X upon Y ठीक है पारे बच्छो दो पैरे बच्छो जाएगी 0 तो ये क्या सिर्दे करता है यह सिद्ध जिखता है कि यह समगाती है अवकल शमीकण है यह बात तो प्रूब को हो गई अब पैरे वच्छो अब इसका हल निकालेंगे तो हल निकालने के लिए क्या करते हैं जैसा कि मैंने बता है एक सी इकल टो बीवाई पुट करेंगे इसका आप य के साफ एक्ट यह उपकलन करेंगे तो किया गडि एक साफ डिवाई इस इकल टू वी वाई का बन हो गया प्लस वाई और दी वी अपन दी वाई मैंने वदाए ना वी जो आपका इचर है यह यह constant नहीं है यह चर है इसको एक्स के साफ एच भी इसका आपकर सकते हैं तो डी एक्स अपन डी वाई की जगे क्या रखता हमने वी प्लस वाई डी वी ओवर डी वाई यजी कल टू्मारी समीखंड था पियला वला और समीखंड क्या ता जड़ा देखिए समीखंड था यह तो यहां पर जब आपने रखा था तो वाई से वाई कैंसल हो गया तना-ए वी य रकेंगे नहीं यह इसा यह घैका यहाली बाइट विय गोल problem कि मैंने में गहीं हो जाएगा न थे कर दो चीछा एक्षकर यहां पर टकीं स्वित्ता फ्राइट ना हो जाएगा यहां पर एक्साइक उपलीयोग आग्रेस यहां पर आपका तो एक V से V चैनल हो जायागा, तो कितना बचाएगा, V प्लस V लॉग V, और इसमें से फिर एक V कॉमन ले लेंगे, तो नेक्स स्टेप क्या हो जाएगा हमारा, यहां से वी कॉमन ले लेंगे, देखे थोड़ा से इसको एसे लिख लिएजे, V प्लस V, और यह हो जाएगा, ल यहां लिख दिया, इस टू वी को दो बाल लिख दिया, V प्लस V, तो एक तो आपका V से यह वाला V चैनल हो जाएगा, तो क्या बचाएगा, V इसमें से प्लस लॉग V, अब डी वी के तरफ ले जाएगे, वाले टरम्स को, तो कितना बचाएगा, वन अपॉन वी, वन प्लस लॉग V, इंटू डी वी, इस इकल टू, वन अपॉन वाई, डी वाई, चरों को प्रतक कर दिया, हमने, इसके बाद इंटिगेशन करेंगे, इसका दोनों तरफ, इंटिगेशन करने में, प्यारे बच्चो, अब चुँको देख रहे हैं, इसका लॉग में आएगा, लॉग मॉड वाई, इसलिए हमने लॉग मॉड सी ले लिया, और प्यारे बच्चो, इसको अब टी मानेंगे, ती, देखिए, यही माल लेता हूं, मैं, बन प्लस लॉग V, इसी कल टू, तो कितना आ जाएगा, इसका तो जीरो हो जाएगा, इसका हो जाएगा, इसका हो जाएगा, और डीवी इसी कल टू, डीटी, यह बेसिकली जीरो प्लस आएच होगा नहीं है, तो यह तो बन पॉण बी हो गए ना, कमँबाइन रूप से, तो बन पॉण बी, डीए इसी कल टू, तो बन पॉण बी, डीवी की वैलू कितनी हो जाएगा, डीटी, और यह जाएगा, बन mod y तो प्यारे वच्चो कितनी हो जाएगे इस की स्थी ये बन अपन T का कितना हो जाएगा बन अपन T का होगा लॉग T बन अपन T इसको माना था मैंने भी आपको T dT इस इकल तो log mod y plus log mod c और इसका होगा log mod T mod T तो T की वाइलू किया यह थी तो यह हो जाएगी log mod 1 plus log v is equal to log mod y plus log mod c अब प्यारे वच्चों आप देख रहे हैं कि इसको मैं left hand side में ले गया minus करके तो यह equation बनी आपके तोड़ा सा आगे बढ़ते हैं आगे आगया log m upon n वाला लग गया वही आपका log m minus log n पर आवर log m upon n तो हो गया log 1 plus mod में 1 plus log v upon y is equal to log mod c अब यहाँ पर हो गया आपका 1 plus log v upon y is equal to c अब v की value प्रतिस्थाफित करेंगे यहाँ पर तो v की value प्रतिस्थाफित करने पर क्या मिलेगी क्या माना दामने x is equal to v y तो प्यारे बच्चों यहाँ पर v की value क्या मिलेगी आपको v की value यहाँ से निकली आपकी x upon y तो v की value रख दी हमने x upon y और यह वाली y is दर की तरफ आ गई तो 1 plus log x upon y is equal to c y आ गया यही आपका अभीस्थ हल है चलिए प्यारे बच्चों मुझे अम्बीद है आपकी समझ में आ गया होगा तो प्यारे बच्चों देखते हैं आज हमने क्या सीखा आज हमने सीखा समगातिय फलन क्या होते हैं दूसरे नमबर पर सीखा समगातिय अवकल समीकन की परवासा क्या थी तीसे नमबर पर देखा, हमने इसके समगातिय वकल समीकन को हल करने की क्या विदी है जब dy upon dx equal to fxy की रूप में समीकन लिकाओ जहां fxy आपका 0 गात का समगातिय फलन है और प्यारे वच्चो यह बताया था कि इस पकार के समीकन को हल करने के लिए y is equal to vx प्रतिस्तापित करते हैं इसके बाद प्यारे वच्चो दूसरा इसका रूप बताया था उसमें यह बताया था कि जब dx upon dy equal to gxy जहां gxy आपका अश्वन गात वाला फलन है इस पकार के समीकन को हल करने के लिए क्या पुट करते हैं x equal to py और बिंदू 3 पर आदारे आपको उधार भी कराया थे प्यारे वच्चो इसके बाद आपका प्यारे वच्चो जो नेक्स्ट टॉपिक है वो होगा रेखिक अवकल समीकन की संकल्पना है वो उनको हल करने की विधी यहां प्यारे वच्चो मैंने आपको थोड़ा सा हमबर्ग दिया है इस हमबर्ग को आप कर लीजे आज इतना ही सेश कल तन्यवाद